हेमंत सोरेन और झारखंड मुक्ति मोर्चा का असली चेहरा इस पूरे प्रकरण में एक्सपोज हो गया। खुद को अपने को आदिवासी का बड़ा हिमायती बताते थे। इंडी गठबंधन सीना ठोक कर कहता था कि हेमंत सोरेन आदिवासियों के पूरे देश के सबसे बड़े नेता हैं, लेकिन जब क्रंच की घड़ी आई, जब मेन टाइम आया तो हेमंत सोरेन के सुर बदले हुए थे। साहब, चुनाव में सिर्फ़ दो तीन महीने बचे हैं और वो भी उनको नहीं बर्दाश्त हुआ। सत्ता की भूख और लालसा इतनी ज़्यादा थी कि एक दूसरा आदिवासी का बेटा चंपई सोरेन, जो सोरेन परिवार से ताल्लुक नहीं रखता है, उसको उन्होंने हटा दिया और हटाकर खुद से दावा पेश कर दिया। तो ये साफ़ दिखाता है कि जो कहते हैं कि आदिवासियों की सरकार है तो आदिवासियों का मतलब इनके लिए सिर्फ़ और सिर्फ़ सोरेन डायनेस्टी है। सोरेन डायनेस्टी के बाद कोई भी सदस्य हो तो वो शीर्ष पद पर हो तो ये इन्हें बहुत दिन तक बर्दाश्त नहीं होता। ऐसा लग रहा है कि चंपई सोरेन को इन्होंने सिर्फ़ कुर्सी को गर्म रखने के लिए भेजा था साहब। ये आपने चंपई सोरेन और बाकी प्रदेश के आदिवासियों का घोर अपमान किया है। आदिवासी क्या आपके लिए सिर्फ़ सोरेन परिवार के लोग हैं? क्या आदिवासियत का डेफिनेशन ही सोरेन परिवार तक रिस्ट्रिक्टेड है? तो हमें लगता है कि जनता आने वाले चुनाव में इसका मुंहतोड़ जवाब देगी ईवीएम के ज़रिए और हेमंत सोरेन एक्सपोज हो गए हैं सत्ता की भूख लेकर।
हालाँकि अब ये बात चल रही है थ्रू सोर्सेज है, राजनीतिक गलियारों में जो जेएमएम को जानते हैं या जो जेएमएम के करीबी नेता हैं, अंदर जो अपनी पैठ रखते हैं, उनका कहना है कि चंपई सोरेन को एलिवेट किया जाएगा, हो सकता है उनको हेमंत सोरेन की जो जगह थी एग्जीक्यूटिव प्रेसिडेंट वाली, वो जगह उनको दे दी जाएगी।
नहीं, अब आप कुछ भी एलिवेट करें, सीएम तो नहीं बनाएँगे ना। और ऐसी क्या हड़बड़ी थी मुख्यमंत्री बनने के लिए हेमंत सोरेन को कि एक आदिवासी का बेटा, जो चाचा भतीजा का रिश्ता था दोनों के बीच में, ये तो हर एक जगह कहते थे, चाचा है हमारे, हेमंत सोरेन जी कहते थे चंपई सोरेन के बारे में, और भतीजा कैसा पाजी निकला कि उसने उनके पैर के नीचे से ही दरी खींच दी। तो ये तो बड़ा अजीब है और झारखंड की जनता बड़े गौर से इस पूरे प्रकरण को देख रही है कि कैसे सत्ता की लड़ाई में एक बार फिर से हेमंत सोरेन जी का आदिवासी विरोधी चेहरा, आम आदिवासी विरोधी चेहरा एक्सपोज हुआ है।